दोस्तों गर आप भी चाहतें कि भारती टीम बागला देश को हरा दे तो हमारी इस वीडियो ओ लाइक ज़रूर कीज़ेगा दोस्तों चौते दिन भी नहीं जीता भारत तो भड़क गए भारती दिगज जी हाँ दोस्तो चौते दिन भारती टीम को जीत ना मिल पाने पर भारती दिगज बढ़क गए और भारती दिगजों ने भारती टीम पर अपना गुसा निकालते हुए भारती टीम को जम कर खरीखोटी सुनाई है और अपने बैयार में भारत के दिगजों ने कुछ ऐसी बाते कहीं हैं जिसको सुनकर आपके भी पैरो तले जमीन किसक जाएगी तो आखिरकार भारती दिगजों ने भारती टीम को लेकर क्या वयान जारी किया जानने के लिए पूरा वीडियो एंड तक जरूर देखेगा लेकर उसे पहले आप सबी को क्या लगता है कि विराट कोली और चेतेशर पुजारा में कौन है खतरनाक के लाड़ी इस बात का जवाब नीचे हमें कॉमेंट सिक्षन में जरूर दीजेगा दोस्तो चौते दिन का खेल खत्म हो चुका है और बांगलादेश ने 513 रन के लक्ष का पीछा करते हुए 6 विकेट खोकर 272 रन बना दिये हैं और ये मैच जीतने के लिए बांगलादेश को 241 रनों की जरुत है वहीं टीम इंडिया को चार विकेट लेने हैं और बांगलादेश के कप्तान शाके भलसन चालीस और मेहदी हसन मिराज 9 रन बना कर खेल रहा है ये बांगलादेश की आखरी जोड़ी है जो अपने नाम कर सकती है और आज के दिन भारत के लिए अक्षर पटेल ने तीन विकेट लिये हैं और वहीं उमेश यादव, रविचंद्रन अश्विन और कुलदी पियादो को एक एक विकेट मिला बांगलादेश के लिए जाकर हसन ने शतक लगाया नजमुल हसन ने सत्सट विरोधी टीम को पूरी तरीके से चकना चूर कर दिया था, परंदु भारती टीम ने जादा बहतर प्रदशन नहीं किया, इसके लावा उन्होंने आगे बयान देते हुए काया है कि अगर भारती टीम शुरुआती एक विकेट जल्दी निकाल लेती तो आज के दिन ही फैस प्रदशन करते हुए टीम को जीत की दहलीज परला कर खड़ा कर दिया, इसके लावा उन्होंने आगे बयान देते हुए काया है कि अगर आज गेंद बाज और भी जादा बहतर प्रदशन करते तो श्रायत भारती टीम आज के दिन ही इस मुकाबले को जीत जाती और पांच भारती टीम अगर चौथे दिन जीतने में असमर्थ रही है तो भारती टीम में कुछ तो कमिया है, इसके लावा उन्होंने आगे बयान देते हुए काया कि भारती टीम को इनकमी को मजबूती में ट्रांसफर करना चाहिए क्योंकि गेंद बाजों का बहतर प्रदशन भारत को जीत पाएगी या फिर नहीं, इस बात का जवाब नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारी यूट्यूब चैनल को, धन्यवाद